हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका संकल्प स्टडी पॉइंट में। तो दोस्तों आज बात करेंगे लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष जी के बारे में। तो आप लोगों ने इससे पहले सुना होगा कि जो हमारे डॉक्टर राकेश कुमार जी थे, जो यानी कि पूर्व आईएएस अधिकारी थे हमारे, वो उत्तराखंड लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष के पद पर आसीन थे। पर उन्हें दोस्तों अभी बीच में सात जून को अपना पद त्याग दिया था। अच्छा, पद त्यागने के बाद जो नया अध्यक्ष बनाया जाएगा या फिर जो नए अध्यक्ष के जो कार्यकारिणी है वो कौन करेगा, या फिर उसमें जो हमारे इससे पहले यानी कि जो पूर्व में हमारे भी डॉक्टर राकेश कुमार जी जो अध्यक्ष थे लोक सेवा आयोग के, उनके द्वारा कौन-कौन से कार्य किए गए, उनके पद त्यागने का कारण क्या था, उन सभी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। आने वाले एग्ज़ाम में कार्यकाल से संबंधित क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। तो देखिए आप लोग ये नोटिफिकेशन के माध्यम से ही मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसमें क्या चीज़ें थी और क्या चीज़ें इसमें महत्वपूर्ण है, कौन इसके नए अध्यक्ष बनाए जाएंगे और इनका कार्यकाल कितना रहा, कि, <clears throat> कितनी भर्तियों में इनने अपना योगदान दिया और कितनी भर्तियों को इन लोगों ने अपने द्वारा कंडक्ट कराया था, उन सभी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले तो हम डॉक्टर राकेश कुमार जी के बारे में जानते हैं कि उनका जो दायित्व रहा है, उनका जो कर्तव्य रहा है लोक सेवा आयोग की तरफ, वो कितना था और उन्होंने कौन-कौन से अपने ऐसे कार्य किए जिनके बाद या फिर ऐसे कौन से कारण रहे जिनके अनुरूप उन्होंने अभी इस्तीफा देने का यहाँ पे निर्णय लिया। तो देखिए दोस्तों, उत्तराखंड लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष डॉक्टर राकेश कुमार पूर्व आईएएस द्वारा दिनांक सात जून को अपने पद से त्याग पत्र दे दिया गया है, जिसे माननीय राज्यपाल उत्तराखंड द्वारा स्वीकार कर लिया गया है। इस संबंध में डॉक्टर राकेश कुमार द्वारा बताया गया है कि उनके द्वारा अध्यक्ष पद से त्याग पत्र व्यक्तिगत कारणों से दिया गया है, यानी कि व्यक्तिगत कारणों से ही उनका क्या करा गया, उसमें इस्तीफा दिया गया है। ऐसा कोई पॉलिटिकल प्रेशर नहीं था, ऐसा कोई कोई दूसरा इशू नहीं था जिसके तहत उन्होंने अभी यहाँ पे दोस्तों अपना इस्तीफा दिया है। बस अपना ही उनका एक व्यक्तित्व के कारण ही उन्होंने क्या करा है, व्यक्तिगत उन्होंने यहाँ पे इस्तीफा दिया गया है। तो देखिए इसमें क्या चीज़ें कही गई है। डॉक्टर राकेश कुमार द्वारा आयोग के अध्यक्ष के तौर पर 18 महीनों के इस कार्यकाल में किए गए कार्यों का उल्लेख करते हुए बताया कि उनके द्वारा दिनांक 24 दिसंबर 2021 को संवैधानिक संस्था उत्तराखंड लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष पद का कार्यभार ग्रहण करने के पश्चात अनेक महत्वपूर्ण एवं आवश्यक सुधार किए गए तथा विगत महीनों में उत्पन्न चुनौतियों का आयोग द्वारा टीम वर्क के आधार पर प्रभावी समाधान करते हुए कार्य पद्धति को एक सशक्त एवं सुव्यवस्थित मार्ग पर प्रस्तुत किया गया, जिसमें प्रमुख रूप से जनहित में वार्षिक परीक्षा कैलेंडर जारी करना, जिसके अंतर्गत वर्ष 2022-23 में जारी परीक्षा कैलेंडर के अनुसार रिकॉर्ड समय अंतर्गत 30 परीक्षाएं सफलतापूर्वक आयोजित की गई एवं उनके परीक्षा परिणाम जारी किए गए। इसी प्रकार राज्य के कार्मिकों को उनकी पदोन्नति का लाभ समय-समय मिल सके, इसको ध्यान में रखते हुए डीपीसी बैठकों का आयोजन सचिवालय देहरादून में किया जाना प्रारंभ किया गया, जिसके परिणाम स्वरूप रिकॉर्ड 110 डीपीसी सफलतापूर्वक संपन्न हुई तथा वर्तमान में डीपीसी की स्थिति जीरो पेंडेंसी हो गई है। साथ ही विभिन्न साक्षात्कार परीक्षाओं को और अधिक उत्कृष्टता, पारदर्शिता और निष्पक्षतापूर्वक संपन्न कराने हेतु अब अभ्यर्थियों को साक्षात्कार परीक्षा में कोड प्रणाली लागू की गई तथा अनुभवी एवं प्रतिष्ठित विषय विशेषज्ञों की उपलब्धता सुनिश्चित करने के लिए ई पोर्टल लॉन्च किया गया। विभिन्न विभागों को में समान प्रकृति के पदों पर चयन के लिए सम्मिलित परीक्षा का आयोजन सुनिश्चित किया गया। इससे जहां समय एवं श्रम की बचत होगी, वहीं शासकीय धन की बचत होगी। अभ्यर्थियों के को चयन के अधिक से अधिक एवं निरंतर अवसर उपलब्ध कराने के लिए परीक्षाओं को इलेक्शन मोड में कराए जाने हेतु जमीनी स्तर पर काफ़ी कार्य किया गया, जिसमें शासन एवं जनपद स्तर पर सभी अधिकारियों का भरपूर सहयोग मिला है। इसी प्रकार परीक्षाओं की शुचिता के दृष्टिगत समस्त गोपनीय अनुभागों को केंद्रीकृत स्थल पर लाते हुए डबल लेयर सिक्योरिटी चेक सुनिश्चित किया गया है। फिर उसके बाद देखिए, डॉक्टर रा, राकेश कुमार द्वारा उत्तराखंड राज्य के माननीय राज्यपाल महोदय एवं माननीय मुख्यमंत्री जी के प्रति विशेष आभार व्यक्त करते हुए कहा कि उपर्युक्त उपलब्धियों को हासिल करने में उनका वांछित सहयोग एवं पूर्ण समर्थन मिला है तथा कार्य आवश्यकताओं की पूर्ति हेतु माननीय मुख्यमंत्री जी तथा शासन के विभिन्न अधिकारियों तथा मुख्य सचिव, अपर मुख्य सचिव, प्रमुख सचिव आदि के समय समय पर आयोग द्वारा जो अपेक्षाएं की गई उनकी यथासमय पूर्ति हुई है, जिसके लिए उनके द्वारा सबके प्रति हार्दिक धन्यवाद प्रकट किया गया। डॉक्टर कुमार द्वारा आयोग के माननीय सदस्यगण, समस्त अधिकारियों एवं कार्मिकों का भी धन्यवाद प्रकट किया गया। उनके द्वारा समग्र कार्य दायित्वों का निर्वहन कर आयोग को नए आयाम स्थापित करने में अपना महती योगदान दिया। उपयुक्त सुधारात्मक प्रयासों के फलस्वरूप आयोग द्वारा राज्य के उत्कृष्ट मानव संसाधन उपलब्ध कराने के अपने लक्ष्य की ओर अपने दृढ़ता एवं अथक प्रयास एवं विश्वास के साथ आगे बढ़ रहा है। तो दोस्तों अगर माने तो डॉक्टर राकेश राकेश कुमार जी का जो कार्यकाल था वो बहुत ही एकदम बहुत साफ और बहुत सही कार्यकाल था, क्योंकि अगर काबिल तारीफ़ का जो इनका कार्यकाल रहा है, क्योंकि इतने जल्दी इन्होंने एक कैलेंडर जारी करा और उस कैलेंडर जारी के माध्यम से आप लोगों ने देखा होगा, ये एक तारीफ़ करने वाली बात है, क्योंकि इससे पहले ऐसा देखने को नहीं मिला था। जो कैलेंडर जारी हुआ था, जो डेट जारी हुई थी, उसी डेट पे परीक्षाएँ कराई गई, वो बहुत बड़ी बात होती है। उसके साथ साथ नियुक्तियाँ भी बहुत जल्दी दी गई। दोस्तों आप लोगों ने देखा होगा उत्तराखंड पुलिस में इतनी जल्दी इसमें नियुक्तियाँ मिल गई हैं, अभी तक लगभग नहीं देखने को मिलता था कि इतनी जल्दी ज्वाइनिंग हो जाती थी। तो लगभग जितने भी अभी परीक्षाएँ थी, जितने भी एग्ज़ाम्स थे उत्तराखंड के, उन सभी एग्ज़ाम्स के डेट वाइज उनके सभी की परीक्षाएँ करा दी गई थी। जो एक कैलेंडर जारी किया गया इनके द्वारा कहा गया है, वो एकदम सही तथ्य हैं इसमें, क्योंकि जिस हिसाब से कैलेंडर जारी किए गए थे उसी तरीके से सारे एग्ज़ाम यथासंभव सभी ही वहाँ पे कंप्लीट कर दिए गए थे। तो अभी दोस्तों लगभग जितने भी UKPSC के पास एग्ज़ाम थे लगभग लगभग सभी ही एग्ज़ाम उस पर कंप्लीट हो चुके हैं। एक लैब असिस्टेंट का जो एग्ज़ाम है वो रुका हुआ है, बाकी के जितने भी एग्ज़ाम हैं वो लगभग सारे ही UKPSC ने अपने कंडक्ट करा चुकी है और लगभग उसमें अधिकतरों के रिजल्ट भी जारी होने अभी तय हैं। शायद पिछले मंथ भी रिजल्ट जारी करने की बात करी गई थी, उसमें भी रिजल्ट जारी करे गए थे, एक दो रिजल्ट उसमें भी जारी थे। और इस महीने भी शायद जहाँ तक है पटवारी का रिजल्ट आने संभव है, कनिष्ठ सहायक का रिजल्ट आना संभव है। तो दोस्तों लगभग जितने भी जो बड़े इस लेवल के या फिर बड़े ज़्यादा पद वाले जो अभी पोस्ट थे, तो लगभग लगभग उन सभी में कार्य करना लगभग सुनिश्चित कर दिया गया है। लगभग सभी के ही रिजल्ट जल्द ही जारी कर दिए जाएंगे लोक सेवा आयोग के द्वारा। तो कहीं ना कहीं ये डॉक्टर राकेश कुमार जी का एक अच्छा सा एक बहुत बड़ा फैसला था और बहुत बड़ा इसमें उनका योगदान रहा है लोक सेवा आयोग की ओर से। तो दोस्तों ये तो ठीक है बात थी उनकी, हम उनके आगे की भविष्य के लिए भी अच्छी कामनाएं करते हैं कि वो देश के वर्चस्व को ऐसे ही बढ़ाते रहें। बाकी दोस्तों अब बात करेंगे कि जो नए अध्यक्ष बनेंगे हमारे लोक सेवा आयोग के वो कौन होंगे और क्या अस्थायी अध्यक्ष होंगे या फिर उनको स्थायी अध्यक्ष के रूप में नियुक्त करा जाएगा। तो दोस्तों जो हमारे अभी नए अध्यक्ष होने वाले हैं वो हमारे देहरादून में जो लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष होंगे दोस्तों, डॉक्टर राकेश कुमार का इस्तीफे के बाद अध्यक्ष के नियुक्ति होने तक आयोग के सदस्य doctor J M S Rana अध्यक्ष की जिम्मेदारी निभाएंगे। कहने का मतलब ये है कि जब तक अध्यक्ष की नियुक्ति नहीं हो जाती है, जो वहाँ पे एक वरिष्ठ अधिकारी थे doctor J S J M S Rana, वो जे एम एस राणा को अभी अध्यक्ष के पद की जिम्मेदारी दी जाती है। कहने कहने का मतलब ये है इनको अभी अस्थायी अध्यक्ष के रूप में कार्यभार संभालने को दिया जाएगा। साथ ही में इन्होंने कहा कि सचिव जो हमारे शैलेश बगोली की ओर से इस आशय से आदेश जारी किए गए कि आदेश में कहा गया कि अध्यक्ष की अनुपस्थिति में अध्यक्ष पद के पदीय कर्तव्यों का पालन किए जाने हेतु doctor J M S Rana सदस्य उत्तराखंड लोक सेवा आयोग की नियुक्त किए जाने की सहर्ष स्वीकृति प्रदान करते हैं। कहने का मतलब यह है कि जब तक स्थायी एक स्थायी अध्यक्ष हमें नहीं मिल जाता तब तक के लिए जो हमारे उत्तराखंड लोक सेवा आयोग के जो अध्यक्ष रहेंगे वो हमारे doctor J M S Rana ji अभी यहाँ पे रहने वाले हैं। तो आप लोगों को एक क्वेश्चन अभी यहाँ से ये भी देखने को मिलेगा कि डॉक्टर राकेश कुमार जी के बाद अस्थायी रूप से किस व्यक्ति को उत्तराखंड लोक सेवा आयोग का अध्यक्ष बनाया गया। तो दोस्तों इसमें हमारे कौन से हो जाएंगे, doctor J M S Rana ji, इसमें उसका आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों डॉक्टर राकेश कुमार जी का कार्यकाल समाप्त हुआ, अब कार्यकाल जो है वो नए अध्यक्ष का चालू होगा, लेकिन तब तक का जो कार्यकाल है वो doctor J M S Rana ji का ही यहाँ पर रहने वाला है। तो दोस्तों अगर यदि आप लोगों को ये इन्फॉर्मेशन पसंद आई हुई हो तो आप लोग चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ चैनल को ज़रूर शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें। धन्यवाद।